गुड आफ्टरनून एवरीवन, आज मैं बनाने वाली हूँ आलू मटर टमाटर की सब्ज़ी। सर्दियाँ स्टार्ट हो गई हैं, मटर आना भी स्टार्ट हो गया है। अब सब, सबसे ज़्यादा सब्ज़ी आलू मटर टमाटर की ही हर घर में मिलेगी। तो मैंने एक आलू को स्क्वायर शेप में कट कर लिया है, मीडियम साइज़ का एक टमाटर कट किया है और हरी धनिया अपने बेसिक से मसाले और जिंजर गार्लिक का पेस्ट। तो मैंने गैस को ऑन कर दिया है और कुकर चढ़ा दिया है। कुकर में एक स्पून ऑयल डालेंगे। ऑयल ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि लहसुन प्याज को मैंने पहले से ही फ्राई कर लिया है। तो मैंने सिर्फ थोड़ा सा ऑयल डालकर उसमें ज़ीरा डाल देंगे और ज़ीरे को अच्छे से चटकने देंगे। उसके बाद अपना जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल देंगे और इसको अच्छे से चला देंगे। थोड़ा सा पानी डालकर और सूखे मसालों को भी डाल देंगे, अच्छे से फ्राई कर देंगे। देखिए मसाला अच्छे से फ्राई हो गया। अब मैं इसमें नमक डाल दूँगी और नमक डालकर भी अच्छे से चला दूँगी। मसाले को अभी पकाना और पड़ेगा। ये देखिए अच्छा कलर आ गया है। इस स्टेज में ही मैं मसाले में टमाटर डाल दूँगी और टमाटर को अच्छे से गलने दूँगी। आलू टमाटर को एक साथ डाल दो तो आलू अच्छे से नहीं पक पाते हैं। जब टमाटर गल जाएँगे तो मैं इसमें आलू डाल दूँगी और साथ में ही हरे मटर डाल दूँगी और इनको अच्छे से चला दूँगी। चलाने के बाद इसको थोड़ा सा ढक के भूनने दूँगी और इसमें पानी डाल दूँगी। पानी डालने के बाद तीन सीटी तक मैं सब्ज़ी को पका लूँगी। देखिए सब्ज़ी कितनी अच्छी रेडी हो गई है। अब धनिया पत्ता डालकर इसको ढक देंगे ताकि धनिया पत्ते की खुशबू मिल जाए। इसको मैं रोटी के साथ सर्व करूँगी। मुझे ये सब्ज़ी के साथ रोटी बहुत पसंद है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you for watching.